शुरुआत टुच्चे देश से करते हैं, जिसमें कनाडा अपनी पोजीशन को नंबर वन बनाए हुए है। वहीं फिर उसके बाद दोस्त israel की तरफ चलेंगे, जहां कुछ बड़ी डेवलपमेंट होती दिखाई दे रही है। जैसा कि हमने आपको कल बताया था, कनाडा को दुनिया में किसी भी देश का समर्थन मिलता दिखाई नहीं दे रहा है। उल्टा दूसरे देशों ने जस्टिन ट्रूडो को यह समझाया कि भारत से जल्द से जल्द सुलह कर लें, पर कनाडा इतनी आसानी से ये समझने वाला कहाँ था। उल्टा उसने भारत की शिकायत भारत के मित्र देशों से करना शुरू कर दिया है, जहां भारत की उपस्थिति मजबूत है। दरअसल यहां जस्टिन ट्रूडो ने एक बार फिर भारत कनाडा विवाद का मुद्दा उठाया है, जहां हाल ही में रविवार रात जस्टिन ट्रूडो ने ट्वीट करके जानकारी दी कि उन्होंने यूएई के राष्ट्रपति के साथ फोन पर बात की है और इस दौरान भारत कनाडा विवाद पर चर्चा भी की है। वहीं israel का मुद्दा भी इसी बीच डिस्कस किया गया था। लेकिन जिस तरह इस गंभीर मुद्दे पर कनाडा अपने हित साधने की कोशिश करने में लगा है, उससे साफ पता चलता है कि ये पाकिस्तान वाली हरकत है, जिसके नतीजे तो कनाडा को मिलने से रहे। आपको बता दें कि सऊदी और यूएई कनाडा छोड़कर भारत में मोटा निवेश करने में लगे हैं, जो शायद अब जस्टिन ट्रूडो पचा नहीं पा रहे हैं। और यही वजह है कि भारत के मित्र देशों को दूर करके कनाडा अपने लिए नए रास्ते के निर्माण में है। खैर जो भी हो, यहाँ भारत मजबूत स्थिति में है। भारत बस पी ट्वेंटी मीटिंग के इंतजार में है, जहां वो कनाडा को दुनिया के सामने नंगा करने की तैयारी में है। जहां कनाडा कॉल कॉल खेलने में लगा है, वहीं israel में हालत तनावपूर्ण होते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि बीते पचास सालों में israel पर हुआ ये सबसे बड़ा हमला है। वहीं भारत की तरफ से israel को बड़ा समर्थन मिलता दिखाई दे रहा है, जहां पाकिस्तान, बांग्लादेश, ईरान और गल्फ कंट्री की तरफ से एंटी israel ट्रेंड हो रहा है। वहीं भारत की तरफ से we stand with Israel पूरी दुनिया में ट्रेंड करने में लगा है और रूस से भी ज़्यादा सोशल मीडिया में israel को लेकर भारत से सपोर्ट मिल रहा है और ऐसा आज तक देखने को नहीं मिला था। वहीं भारत में इजरायली राजदूत ने कहा है कि भारत में से कुछ लोगों की तरफ से ये रिक्वेस्ट सामने आई थी, जिसमें कहा गया था कि वो israel की तरफ से लड़ना चाहते हैं। इसके जवाब में इजरायली राजदूत ने यह कहा है कि israel अपनी जंग खुद लड़ना चाहता है, क्योंकि आखिर में अपने लिए खुद ही लड़ना होता है। वहीं भारतीय लोगों की तरफ से जो सपोर्ट मिला है उसको लेकर इजरायली गवर्नमेंट ने भारतीय लोगों का शुक्रिया अदा किया है, क्योंकि इससे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर israel का मोरल बूस्ट होता दिखाई दिया है। वहीं हमास ने israel में घुसकर जैसा भव्य हमला किया है वह एक तरह से आक्रमण ही है। यही कारण है कि israel ने इसे युद्ध का नाम देने में देरी नहीं लगाई। वहीं israel बड़ी तैयारी में है, जहां हाल ही में israel ने अपने फॉरेन रिजर्व से तीस बिलियन डॉलर को मार्केट में बेच दिया है, क्योंकि israel की करेंसी लगातार गिरने में लगी है और निवेशक अपना पैसा निकालने में लगे हैं। यही वजह है कि आज तीस बिलियन डॉलर को दांव में लगाकर israel आगे के लिए तैयार हो रहा है, ताकि आने वाले आर्थिक संकट से बचा जा सके। वहीं जहां भारत अपना पूरा सपोर्ट israel को देने में लगा है, तो दूसरी तरफ अमेरिका भी बड़ी तैयारी में है। ये तो आप जानते हैं कि हमास की देखा-देखी में अब लेबनान, जॉर्डन, ईरान की तरफ से भी बड़े स्टेटमेंट आने लगे हैं।
आगे कुछ भी हो सकता है। उसके लिए अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने अमेरिकी जहाज़ों और युद्धक विमानों को, जिसमें यूएसएस जेराल्ड आर फोर्ड को israel के पास तैनात करने के आदेश दे दिए गए हैं। मतलब अगर इन देशों की तरफ से या कोई आतंकी समूह israel पर दूसरी तरफ से हमला करता है तो वो दसियों बार सोचें कि israel के पीछे यूएस नेवी पूरी तरह से तैयार खड़ी है। यही नहीं, अमेरिका अपने दूसरे मोर्चे को भी मजबूत करने में लगा है, जिसमें अमेरिका सऊदी israel के संबंधों को सामान्य बनाने की कोशिश में है। यहाँ खास बात तो यह है कि कई देश israel के साथ अपने संबंधों को सामान्य बनाने में दिलचस्पी दिखा रहे हैं, लेकिन हमास की कोशिश रिश्तों को सामान्य बनाने से रोक रही है। वहीं अमेरिका सऊदी अरब israel के बीच डिप्लोमेटिक संबंधों को बढ़ाना चाहता है और ऐसा हो गया तो इससे India Middle East European economic corridor यानी कि आईमैक अपने फाइनल स्टेज पर पहुंचता हुआ दिखाई देगा। इसके बाद फिलिस्तीन की बची कुची पहचान भी गायब होती हुई दिखाई देगी, क्योंकि एक बार सऊदी अरब israel के बीच ये डील हो जाती है तो फिर ना हमास रहेगा ना ही मुस्लिम देश israel को लेकर अपना मुंह खोल सकेंगे। यही वजह है कि अमेरिका इस डील को जल्द से जल्द करने के प्रयास में दिख रहा है और एक बार ये डील हो गई तो ये भारत के लिए किसी गेम चेंजर से कम नहीं होगी, क्योंकि इससे भारत सीधे सीधे चीन, पाकिस्तान, तुर्की और अजरबैजान को मुंह तोड़ जवाब देता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि ये कॉरिडोर भारत के लिए यूरोप का मार्केट पूरी तरह से खोल कर रख देगा।